नमस्कार, मैं हूँ सूरज कुमार सिंह और आप देख रहे हैं टाइम फैक्ट न्यूज। बॉलीवुड के फ़िल्म इंडस्ट्री के जाने माने हस्ती रेखा का आज जन्म दिवस है, तो आइए उनके जीवन पे एक परिचय डालते हैं।
फ़िल्म अभिनेत्री रेखा का जन्म 10 अक्टूबर 1950 को हुआ था। अब वे अड़सठ साल की हो चुकी हैं। अभिनेत्री रेखा का नाम रेखा गणेशन जो है, रेखा के नाम से प्रख्यात हुआ। भारतीय फ़िल्मों में मशहूर अदाकार है, जो मुख्यतः हिंदी फ़िल्मों में दिखाई देती है। अपनी वर्सलिटी और हिंदी फ़िल्मों के बेहतरीन अभिनेत्री माने जाने वाली रेखा ने अपने करियर की शुरुआत 1966 में बाल कलाकार के तौर पर तेलुगु फ़िल्म रंगुला रत्नाम से की थी। मुख्य अभिनेत्री के तौर पर उनका डेब्यू चार साल बाद फ़िल्म सावन भादो से हुआ था। वे अपने लुक्स को लेकर हमेशा चर्चा में रही। 1970 में आते आते हुए अभिनेत्री के रूप में स्थापित हो गई। रेखा ने अपने 40 सालों के लंबे करियर में लगभग 180 से ऊपर फ़िल्मों में काम किया। अपने करियर के दौरान उन्होंने कई दमदार रोल किए और कई मज़बूत फीमेल किरदार को पर्दे के बेहतरीन तरीके से पेश किया और मुख्य धारा से सिनेमा के अलावा उन्होंने कई आर्ट फ़िल्मों में भी काम किया, जिसे भारत में खूब सराहा गया है। रेखा एकदम सीधी होती है, लेकिन अभिनेत्री रेखा की निजी ज़िंदगी टेढ़ी मेढ़ी रही। काफ़ी उतार चढ़ाव उन्होंने देखे। एक ज्योतिष ने तो उन्हें भविष्यवाणी कर दी थी कि रेखा के ग्रहों का कुछ ऐसा मेल है कि उन्हें कभी भी पति सुख नहीं मिलेगा। रेखा की ज़िंदगी में कई पुरुष आए जिनके वे नज़दीक से रही। हालाँकि रेखा ने ज़्यादातर संबंधों को स्वीकारा नहीं, लेकिन पत्र पत्रिकाओं के गॉसिप कॉलम में हमेशा सुर्खियाँ बटोरती रही। रेखा को सच्चा शायद प्यार नहीं मिला जिसकी उन्हें तलाश थी, जिसमें उन्हें सच्चे प्यार की झलक दिखी। वह शादीशुदा निकला, एक विवाह भी उन्होंने किया, लेकिन उसके अंत में बड़ा त्रासदीपूर्ण रहा। इस वक्त रेखा बेहद अकेली है, बीते लम्हों को याद कर जीवन व्यतीत कर रही है। आइए चर्चा करते हैं उन पुरुषों की जिनके साथ रेखा का नाम जुड़ा है। विश्वजीत चटर्जी, विनोद मेहरा, साजिद खान, जितेंद्र, अमिताभ।